ये है हमारे इंग्रेडिएंट्स। आइए देखते हैं हमें क्या क्या चीज़ें चाहिएंगी। हमें चाहिए ककड़ी, ग्रीन बीन्स, पुदीना, धनिया, नींबू, लहसुन, अदरक, हरी प्याज, शिमला मिर्च, टमाटर, गाजर। देखिए हम सब चीज़ों को छील कर बारीक बारीक काट लें। जैसे हमने ककड़ी छील कर काट ली है, उसके स्लाइस कर लिए हैं। शिमला मिर्च को हम बारीक छोटे छोटे बारीक बारीक टुकड़े कर लेंगे उसके। देखिए जिस तरह से हमने चॉप किए हैं शिमला मिर्च के। ये थोड़ा सा हमने पुदीना तोड़ कर रखा है, उसको भी हम बारीक काट लेंगे। ये धनिया तोड़ कर रखेंगे हम, उसको भी बारीक काट लेंगे। ग्रीन बीन्स को हम बिल्कुल छोटे छोटे बारीक टुकड़ों में चॉप्ड कर लेंगे। ये देखिए धनिया, पुदीना और बीन्स हमारे तैयार है। इसके बाद हम ग्रीन प्याज को बारीक बारीक टुकड़ों में काटेंगे। ये देखिए हमारी ग्रीन प्याज की जो हमने ग्रीन लीव्स होती है ना, सिर्फ वो ही ली है। ये हमारी गाजर भी हमने पील करके चॉप करके रख ली है और जिंजर गार्लिक और टमाटर भी देखिए इस तरह से हमने बिल्कुल बारीक बारीक काट कर रख लिया है। और हमने इसके लिए गुड़ भी लिया है। ये देखिए गुड़ हम लेंगे थोड़ा सा। और हमें इसमें चाहिएगा ज़ीरा, अजवाइन, धनिया पाउडर, नमक स्वाद अनुसार और हरी मिर्च भी हमने बारीक चॉप कर कर रखी है। देखिए इस तरह से ये हमारे इंग्रेडिएंट्स लगभग सब तैयार हैं। आइए अब हम बनाएंगे ग्रीन वेजिटेबल सूप। ये देखिए अब हमने कढ़ाई चढ़ा दी है। अब उसके अंदर हम थोड़ा सा ऑयल लेंगे, एक से दो टीस्पून। उसके अंदर हम डालेंगे जिंजर, ये लहसुन और अदरक दोनों, जिंजर गार्लिक दोनों, उसको हल्का सा फ्राई करेंगे पहले ताकि वो गल जाए अच्छे से। इसके बाद वन टीस्पून सॉल्ट डाला है हमने उसके अंदर ताकि वो अच्छे से नमक के, के अंदर ही पक जाए। फिर उसके बाद हम डालेंगे बारीक चॉप्ड ऑनियन जो हमने ग्रीन बारीक काटी है। जो ऑनियंस थी वो हमने काटी, जो लीफ है वो अभी अलग ही रखी है हमने काट करके। जो ऑनियंस थी वो डालेंगे हम इसके अंदर। और हम इसके अंदर डालेंगे एक छोटा चम्मच ज़ीरा, एक छोटा चम्मच अजवाइन। ये हमने पहले से ही साफ़ कर कर रखी है। इसको पहले डालने से पहले हमेशा चेक करें। और ये एक चम्मच हम डालेंगे धनिया पाउडर। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए हम इसको हम अच्छे से फ्राई करेंगे। हमारा पाउडर तक भुनने आएगा, फिर उसके बाद हम इसके अंदर थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे। देखिए पहले हमने डाला एक कप पानी। अगर हमें और बनाना है तो कम से कम हम इसके अंदर दो से ढाई कप पानी डालेंगे। ये देखिए हमने उसके अंदर ढाई कप पानी डाल दिया है। अब हम इसके अंदर बॉईल आने देंगे, उबाल आने देंगे और उसमें सब चीज़ें डालते जाएंगे। ये देखिए अब हम इसके अंदर डाल रहे हैं बीन्स जो हमने ग्रीन काटी थी, ये गाजर, जो हमने कट कर रखी है, ये अब हम इसके अंदर डाल रहे हैं। अब हम इसके अंदर डालेंगे शिमला मिर्च जो हमने बारीक काट कर डाली थी। ये टमाटर बिल्कुल बारीक चॉप्ड, इसके हमने बीज निकाल दिए, बीज नहीं डालना है। ये हमने ककड़ी, ग्रीन कुकुम्बर जो होता है उसको हमने बारीक चॉप्ड कर दिया। पहले हमने बड़े बड़े स्लाइस कर लिए थे, फिर उसके बाद हमने उसको बारीक चॉप्ड किया है। ये ग्रीन ऑनियन लीव्स, अब इनको अच्छे से हम बॉईल होने देंगे और फिर हम इसमें डालेंगे पेपरमिंट और कोरिएंडर, मतलब धनिया और पुदीना, ये भी हम सब साथ में डाल देंगे। इसको कम से कम पंद्रह से बीस मिनट बॉईल करेंगे। कम से कम हमें इसे अच्छे से पंद्रह से बीस मिनट उबालना है ताकि हमारी सब्जियों का सब अर्क उसके अंदर उतर जाए। ये लास्ट में हमने सबसे आखिरी में डाला है चॉप चिली, ग्रीन चिली और इसमें थोड़ा से मैगी के नूडल्स, ताकि बच्चों को जो है वो शौक से खाएँ कि इसके अंदर हमारी मम्मी ने नूडल सूप बनाया है। और इसी तरीके से उनके पेट में अच्छे से वेजिटेबल्स भी पहुंच जाएगी और बच्चों को, बड़ों को, सबको अच्छा लगेगा ये सूप। बच्चे शौक से खा लेते हैं। देखिए हमारा सूप तैयार है। अब बिल्कुल उबल कर हमने पंद्रह से बीस मिनट उबलने दिया था, उसके बाद गैस बंद कर दिया है। अब ये हमने सर्विंग बाउल में निकाल लिया है और हमारा ये विंटर वेजिटेबल स्पेशल सूप तैयार है। डैन टैन। कैसा लगा ये वीडियो, हमारा रेसिपी कैसी लगी, आप हमारा वीडियो ज़रूर लाइक करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ इसे ज़रूर शेयर करें। Thank you for watching.